माइनस पलस घटता है माइनस पलस घटता है लेकिन बड़े यंक का चीन उतरता है माइनस माइनस घटता है लेकिन बड़े यंक का चीन उतरता है माइनस माइनस जटता है लेकिन माइनस का चीन उतरता है माइनस माइनस जटता है लेकिन माइनस का चीन उतरता है पलस पलस जटता है तथा पलस का चीन उतरता है पलस पलस जटता है तथा पलस का चीन उतरता है माइनस माइनस घटता है लेकिन बड़े यंक का चीन उतरता है माइनस माइनस जटता है लेकिन माइनस का चीन उतरता है हम लोग जानेंगे कि पलस माइनस घटता है लेकिन बड़े यंक का चीन उतरता है और माइनस पलस भी घटता है लेकिन बड़े यंक का चीन उतरता है जैसे माइनस आठ पलस चार बरावर देखेंगे ये यंक के पहले माइनस का चिन है और इसके पहले पलस का चिन है तो हम लोग जानते हैं कि माइनस पलस घटता है लेकिन बड़े यंक का चिन उतरता है अनि हम लोग इसको घटा देंगे आठ में चार जाएगा तो क्या बच जाएगा चार लेकिन बड़े यंक का चिन उतरता है बड़े यंक का चिन बड़ा है तो को नहीं आठ बड़ा है कि चार बड़ा है देख रहे हैं कि यंक में आठ बड़ा है और याठ के पहले चिन किसका है Minus का इसलिए हम लोह यहां क्या लगा देंगे Minus, अब देखते है Minus PLUS घटता हैं लेकिन बड़े उतरता है यह Minus 8 PLUS 4 equal to केतना हो जाएगा Minus 4 अब देखते है Minus माइनस जूरता है लेकिन Minus का चीन उतरता है Minus 8 Minus 4 बराबर, Minus .- जूरता है लेकिन Minus का चिन उतरता है तो 8 हर 4 को जोड़ देंगे 12 हो जाएगा लेकिन चिन किसका उतारेंगे माइनस का माइनस 12 हो जाएगा अब देखते हैं पलस माइनस घटता है तथा बड़ेंक का चिन उतरता है जैसे 10 माइनस पांच बराबर सब्सकी खbil्रलिष में 5 घटताने पर केंपना बच्छता है पलस माइनस घटता है लेकिन बड़ेंक का प्लस चीपा हुआ है तो पलस यहां में चीपा हुआ रहेगा अब पलस पलस जूड़ता है जैसे 10 जोड पांच दोनों में पलस का चीपा हुआ है पांच में प्लस है तो दस तो दोड़ दें कितना जाएगा